हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का shaluartclass में। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपनी अपनी तैयारी कर रहे होंगे। आगे के महत्वपूर्ण क्वेश्चन शुरू करती हूँ बिना जो है समय व्यर्थ किए हुए। सबसे पहले जो भी लोग चैनल पे अभी नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करके चैनल को जो है बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरा कोई भी नया वीडियो आप तक तुरंत पहुँचे। शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पीलू पोछन ख पोछन वाला पोचखन वाला किस माध्यम में काम करते थे? तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, एल्यूमिनियम एवं पत्थर। अगला प्रश्न है, Rajasthan school of arts and crafts में शिक्षक के रूप में प्रवेश किया और बाद में यही प्राचार्य बने, नाम बताएँ उनका, तो उनका नाम है Shailendra Nath Dey. Option number B सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वरिष्ठता के आधार पर सही क्रम चुने, तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, यानी सबसे पहले एम एफ हुसैन, फिर एस एच रजा, फिर सतीश गुजराल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़ी कलाकार परिषद कहाँ, परिसर कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, नई दिल्ली। अगला प्रश्न है, अमरावती कला की प्रमुख विशेषता है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, प्रबल गतिशीलता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2013 में आर्ट समिट का आयोजन इस शहर में हुआ था, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जयपुर। अगला प्रश्न है, शयन मुद्रा में सर्वाधिक मूर्तियां किसकी मिलती हैं? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, विष्णु। अगला प्रश्न है, वह कौन से कलाकार हैं जिन्हें उनके वास्तविक नाम की अपेक्षा उनके उपनाम मणिदा के रूप में अधिक जाना गया? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, के जी सुब्रमण्यम। अच्छे से नोट किए करिए, हर क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए, रिपीट पे सुनिए। अगला प्रश्न है, सन उन्नीस सौ उनतालीस यानी 1939 में आर्ट एंड क्राफ्ट्स अध्यापक के रूप में मेयो कॉलेज में प्रवेश लिया, तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, भवानी चरण गुई। अगला प्रश्न है, हिमूत का अर्थ होता है, तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, कारीगर। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से मूर्तिकार को चुनिए, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इनमें से जो है शंखो चौधरी वो मूर्तिकार हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्य ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश के पहले अध्यक्ष थे, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, डॉक्टर संपूर्णानंद। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम किस स्थान से पाषाणकालीन औजार मिले? तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, पल्लावरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर प्रतिवर्ष फ्रेस्को कला शिविर आयोजित किया जा रहा है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, वनस्थली विद्यापीठ, जिसको वनस्थली भी कहते हैं।
चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आईफेक्स की स्थापना में किसका अमूल्य योगदान है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी ए सही हो जाएगा, उकील बंधुओं, इनका जो है काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान है। अगला प्रश्न उन्नीस सौ सत्तावन इन 1957 में राजस्थान में कला उत्थान के लिए जो संस्था आरंभ हुई वह है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ललित कला अकादमी जयपुर। अगला प्रश्न है, देवकी नंदन शर्मा की कर्मभूमि थी, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, वनस्थली विद्यापीठ। अगला प्रश्न है, रणवीर सिंह बिष्ट की चित्र श्रृंखला थी, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, अनवांटेड। अगला प्रश्न है, अमरावती का स्तूप आंध्र प्रदेश में किस नदी के किनारे स्थित है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, कृष्णा नदी। अगला प्रश्न है, जूट की रस्सी और डोरी से शिल्प बनाने वाली महिला मूर्तिकार का नाम है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, मृणालिनी मुखर्जी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सोमेश्वर द्वारा रचित ग्रंथ का नाम है, तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, मानसोल्लास, मानसोल्लास। अगला प्रश्न है, उदयपुर के समीप नागदा में कौन से प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सहस्त्रबाहु मंदिर। अगला प्रश्न है, आमेर किला जयपुर में कौन सा भव्य मंदिर तोरण द्वार तथा गरुड़ छतरी के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जग शिरोमणि मंदिर। अगला प्रश्न है, मिले सुर मेरा तुम्हारा गीत किसने लिखा? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पीयूष पांडे। अगला प्रश्न है, गोदावरी तथा कृष्णा नदियों के बीच मूर्ति शिल्प का कौन सा केंद्र स्थित है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अमरावती। अगला प्रश्न है, राज्य ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश लखनऊ की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ बासठ यानी 1962। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थोना मंदिर समूह किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, बांसवाड़ा जिला। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार में बनी बैठक को डैश कहते हैं, तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, प्रत्युस प्रत्युस प्रत्युपस्थानशाला, सॉरी प्रत्युपस्थानशाला कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। भारतीय मूर्तिकला की दो अति विशिष्ट कृतियां हैं, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, बुद्ध एवं नटराज मूर्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कला नीलामी की ऑनलाइन संस्था सैफरन आर्ट कौन संचालित करता है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, मीनल मीनल वजीरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस स्थान पर महाभारत के आख्यान तराश कर बनाए गए हैं? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, महाबलीपुरम। अगला प्रश्न है, बीजापुर के विशाल दुर्ग, संत मजला महल, गोल गुंबद आदि के विशाल भवनों में डैश स्थापत्य का उत्तम समन्वय दिखाई देता है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, हिंदू मुस्लिम।
अगला प्रश्न है, तो इस प्रश्न में हमें सुमेलित करना है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा हमारा। चलिए सुमेलित करते हैं। क्लोड मोने यानी कि प्रभाववाद, जॉर्ज ब्राक यानी कि घनवाद, सेजान यानी कि उत्तर प्रभाववाद, मांतेस यानी कि फाववाद। अच्छे से मैच कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, कलाकारों की वरिष्ठता के आधार पर सही अनुक्रम बताइए। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। सबसे पहले ई वी हेवेल, फिर अवनींद्र नाथ, फिर राम गोपाल विजयवर्गीय, उसके बाद मनीषी डे। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय मूर्तिकला में हास्य व्यंग, हास्य हास्य व्यंग का शिल्पांकन विशेष रूप से हुआ है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, भरत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी का डिजाइनर कौन था? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, फ्रेडरिक ऑगस्ट बार्थोल्डी। अगला प्रश्न है, अमरनाथ सहगल किस रूप में प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, मूर्तिकार। अगला प्रश्न है, Maharaja school of arts and crafts में उपाचार्य पद पर रहते हुए किस चित्रकार ने बंगाल स्कूल का व्यापक प्रसार किया? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, शैलेंद्र नाथ डे। अगला प्रश्न है, किस स्तूप के तोरण द्वार विश्व प्रसिद्ध है? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सांची। चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है, चारों वेदों में गेयात्मक वेद कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सामवेद। इसी के साथ आज के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म होते हैं।